कि यूट्यूब चैनल पर आपका पूर्ट मुस्वागत है फ्रेंड्स यह देखिए आज हम आपके लिए बहुती प्यारा डिजाइन लेकर आए हैं इसे आप कार्टेगन जैकेट में डाल सकते हैं चाहिए तो आप इसका बॉडर बनाकर बॉडर भी बना सकते हैं देखिए इसके लिए हमने जो फंदे लिया है 21 के मल्टिफल में लेने 21 फंदों का डिजाइन होता है पूरा है चलिए फ्रेंड्स हम डिजाइन शुरू करते हैं इसके लिए हमने जो फंदे डाले हैं हमने टोटल 44 फंदे डाले हैं इसमें हमारे दो डिजाइन बनेंगे सबसे पहले हम जो पहली सलाई है उसको हम सीधा बिने लिए पूरी सलाई हम ऐसे ही उतारेंगे देखे फ्रेंड्स यह सलाई हमारी पूरी उतार गए अब हम दूसरे सलाई बुनेंगे इसको भी हम अपनी तरब से उल्टा बुनेंगे हमारा जो यह हिस्सा है यह आगे का हिस्सा है यह डिजाइन वाला हिस्सा है ई यह हमार deze जो तेन जलाई है एक शाइड पूर्शनें उल्टी बुनी है यह हमारा सीधे वाला हिस्सा है अब हमारा जो उल्टे वाला हिस्सा है, हम इसमें एक सलाई अपनी तरफ को बुनेंगे, उल्टी, हमें पूरी सलाई ऐसे ही उतारनी है, यह हमारी जो उल्टी सलाई है, पूरी हो चुकी है, अब सीधे साइड से बुनेंगे, अब हमारा डिजाइन डलेगा, इसके लिए हमने एक फंदा जो है सीधा बुनेंगे, फिर धागा अपनी साइड करेंगे, और दूसरा फंदा भी हम सीधा ही बुनेंगे, और इसके उपर को ले जाकर बुन लेंगे, एक फंदा हमारा बढ़ गया, अब हम तीन फंदे उल्टे एक फंदा सीधा, तीन उल्टे, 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 और इस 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 एक फंद फिर तीन रूटे और फिर ये एक बंदा सीधा है हमारा जो एक डीजाइन है कि वह कंप्लीट हो चुका है आपर देखिए एक दो तीन चार्ट साथ तार्ट नों तस ग्यारा बारा तीरा चोधा अटारा उनीस बीस जो 21 बंदे हमारा पूरे हो चुक है अब हम धागा अकिटाएंगे और हम सीधा ही उनेँगे और हन्दा हमारा इस तरिके सी काशी बढ़ DAVID मु.'' फिर हम वही करेंगे तीन पन्दे उल्टे एक पन्दा सीधा तीन पन्दे उल्टे एक पन्दा सीधा तीन फंदे हमारे उल्टे हुए एक सीधा यह फंदा बच्छा अब हम धागा अगे लाएंगे और इसको सीधा बिनेंगे जो है यह फंदा हमारा यहां पर पढ़ गया अब हम जो पहला फंदा है इसको हम उल्टा बुनेंगे और जो हमारा बढ़ा हुआ बंदा है इसको हम उल्टा और यह तीसरा भी हम उल्टा इसके बाद जो तीन हमने इधर की साइड उल्टे बुनने थे हम इधर की साइड से सीधा बुनेंगे हुआ हुआ है घू न यो शुरू के तीन फंदे थे इंको अपने प्लटमा है के इस्झाट यो यो इधर की साइड उब्समतग फिर नीग ह्षै वह एंदग है इसलिट को अब कि आ पर को के सीधह कहा है कि इसलिट्ट कमें समनी है इंकos है कि देखे फ्रेंट्स यह हमारा जो एक फंदा यहां पर बढ़ा हुआ था जैसे पहले वाला फंदा है इसको अपनी साइड को उल्टा मुझेंगे और यह तीसरा भी उल्टा जो इधर की साइड से सीधा है बागे तीन फंदे सीधे एक उल्टा तीन सीधे देखे अगर हम सेवंध रो सुरू करेंगे पहला फंदा पैसे ही गुनेंगे सीधा यह दूसरा भी सीधा अब धागा इसके उपर को लेकर एक हुषन अ करेंगे परूसरा के छूद्वालियूस्की करेंगें यह देखें अब भी जकाट बढ़ांistriaों और फिर वही, तिन गुल्टे, एक सीधा, देखे, अब हम लास्ट वाली बंदे पर आगे हैं, एक बंदाम सीधा मुनेंगे, फिर दागा के लिया, एक बंदाम ने बढ़ाया, और एक बंदाम ऐसे सीधा मुनेंगे, अब जो सुरू के हमारे चार फंदे हैं, इनको हम उल्टा मुनेंगे, जब तीन फंदे हैं, इनको सीधा मुनेंगे, फिर एक उल्टे, एक उल्टा हुआ, तीन सीधे, अब जो हमारे बीच वाले फंदे थे बढ़े वे इन पर आ गए, अब हम ये सारे फंदे उल्टे गुनेंगे, दो, तीन, चार, और ये पाँच ये फंदे हमारे उल्टे हुए, अब तीन सीधे, एक उल्टा, इसी तरीके से हम फुरी को कम्प्लेट कर लेंगे, लास्ट वाले चार फंदे हैं, इनको हम उल्टा ही मुनेंगे, देखें फ्रेंट, ये डिजाइन हमारा, अब देखने लगा है, एक, दो, तीन, चार, और ये पाँच, माज लाइन हमारी देख रही है, अब हम ये नाइंद रोज शुरू करेंगे, इसके लिए हमने एक बंदा सीधा उतारा, फिर एक बंदा हम सीधा ही बुनेंगे, फिर धागा आगे किया, एक बंदा हम बढ़ा लेंगे, फिर धागा आगे किया, और ये एक बंदा हम और बढ़ा लेंगे, है कि देन्स चेट नाइन थु में हम घटा न भी सुरू करेंग機 उन्धा सीधे वाला है इसको ऐसे पले लेंगे 3 बडला कि एक फन्दा बनाइंगे इस नृप है इन्धा घट जाएगा निैई व्यूस का भाकि हमारे जो उलटे वाले फन्दे थे ये दो बचिंगे इनको हम उल्टा बनेंगे और जो एक फंदा है इसको हम पलट लेंगे और इसके साथ हम इसको कटा लेंगे दो कहां किया है और हमारी है दो फंदे उल्टे बजे देखिये तेखिये हम जो बीचे में हमारे फंदे बढ़े हinters थे अब हम यहाँ पर प्लट लेंगे इसको हम सीधा बुनेंगे दागा आगी किया इसी तरीके से हम यह फंदे बढ़ाएंगे उसके साथ हम यहां पर बढ़ा भी लेंगे और यह फंदा हम कटाएंगे भी देखिए अब हम दागा आगे करके इन दो फंदे हैं जो इनको हम उल्टा बुनेंगे देखिए यह फंदा जो है इसको हम पलटकर पलटेंगे जिरूर नहीं तो हमारे टीजाएंगे अच्छा नहीं आएगा अब फिर हमने दो कई किया और यह हम दो फंदे उल्टे कि दो फंदे हमने उल्टे बुने इसको हम पलटकर सीधा करेंगे और इसे हम ऐसे ही बुन लेंगे फिर आगे दागा करके एक पंदा बढ़ा बुन आ यह हमारे तरिशनें पर पंच फंदे हो चुके हैं और यह जोह सीधी वाला इसको मिला गई और इच्छे हैं अब हम जो दो फंदे थी इनको हम सीधा बुनेंगे एक उल्टा दो सीधे एक उल्टा इसी तरीके से हम अपनी रोग कम्प्लेट करेंगे और जो हमारे बीच के बढ़े हुए थे इनको हम उल्टा बुनेंगे अपनी साइड को इसके लिए हम एक बंदा सीधा बुनेंगे दूसरा में हम सीधा बुनेंगे और फिर दागा आगे करके एक बंदा हम बढ़ाएंगे फिर दागा आगे करेंगे और बढ़ाएंगे फिर दागा आगे करेंगे और बढ़ाएंगे फिर दागा आगे करेंगे और बढ़ाएंगे पीच वाला एक फंदौ है इसको हम उल्टा पुनेगे फिर धा हागा पीछे करके इस था परढ़ा प्लट लेंगे और इसके साथ मिला करके फंद हम घटा लेंगे अब हमारा जो तीन में से दो बच्चे थे अब दो में से अब हमारा उल्टा एक फंदा बचा है बीज में एक फंदा हमारा घट गया है इसको पलट लेंगे और एक फंदा में घटा लेंगे आपके अब हम पंदे बीर बढ़ाएंगे अधा आगे किया फिर हम एक फंदा इसके साथ बटा देंगे फंदे थे बड़े में टोटल हमारी 17 हो चुके हैं अब हम एक फंदा इसके साथ हम गटाएंगे किसी तरीके से अपनी रोग कम्प्लेट कर लेंगे अब जो शुरू के फंदे बड़े में उल्टी सलाई हम शुरू करेंगे अब हम इनको फंदा उतार लेंगे अब जो है बीच्वाला डीजाइन है इस भी एक फंदा उल्टा सीधा है तो इस सीधा एक उल्टा इस सीधा एक उल्टा देखें अब जो हम बीच पर बड़ें होंगे इनको हम उल्टा पुनेंगे इसी तरीके से इस सारी रोहीं कम्प्लीट कर लेंगे देखें अब हमारा इटीजाइन बनना शुरू हो गया है अब इस रोह में हम हमारी थर्टीन रोह शुरू है इसको हम यह जो बड़े हुए फंदे थे इनको हम सीधा ही बुनेंगे बढ़ाना नहीं है आपकी बार अग इसी तरीके से तो सीधा होनेंगे और जी हमारा सीधा फंदा है इसको पलट कर इसके साथ मिला करके एक बनाएंगे यह हमारा फंदा कर जाएगा फिर हम इसको पलट लेंगे दो का इक कर लेंगे फिर पलट लेंगे दो का इक कर लेंगे देखिए कर दो कर लेंगे इसी तरीके से पूरी रहा हम कम्प्लेट कर लेंगे अब हमारी यह लास्ट रो है कि इसके लिए हमने जो सुरू के आठ फंदे हैं इनको हमने उल्टा बूल लिया और जो यह चे फंदे हैं सिधर सीधे वाले इदर से इनको हम गले वाली गलप उनने वाली सलाई लेंगे मेरे पास चोटी वाल आपकी इसको यूज़ कर लिया इसको हम जो छे फंदे हैं इसमें उतार लेंगे 3 जाय मोंचे उतार लाईएगे यह जो एक दो तीन चार पहुंच और ये छे फंदे जो सीध्य वाले थे इसमें उतार लिया हमने तो हम इस तरीके से इसके उपर को हम धागा तीन बार लपेट लेंगे एक दो और ये तीन तहागा अपनी साइड किया और फिरूं इनको जो छे फंदे हैं बुन लेंगे हमशी जा ही जाल जाल पाँच और ये छे देखे इस तरीके से इस तरीके से हमने इनको लेपेट लिया अब हम जो ये बीच के पड़ेगे रन देते इनको हम उल्टा बुनेंगे पाँच में प्अबाइगी देखिए अब ये छे बंदे हमारे टीजाइन वाले आ गए हैं इनको हम इसी तरीके से एक ऐसी सलाई पर उतार लेंगे पिर हम इसको तीन बार लपेट देंगे तो हो ही तीन फिर हम इनको बुट लेंगे हैं बाकी के जो हमारे फंदे बच्चे हमें हैं इनको उल्टा बुल लिए हुआ देखें ट किसे प्यार डिजाइन है अब हम हमने 44 पंदे डाले थे आप हम इनको एक बार गिन लेंगे प्रेंट जब ये डिजाइन पूरा हो आप एक बार फंदें किन लीजेए इसमें जो बंदी हैं वो कम जादा हो जाते हैं और इस तरीके से हमें हम जो गलत हो जाएगा है हमारा डिजाइन जो कमपलीट हो चुका अब हम बापाटDZeaster पूल्टा बूनेंगे इसी तरीके से उल्टी सलाई पूर्थ दाड़ लेंगे फ्रेंज यह पंद्रा सलाई में पूरा होता है यह बहुती प्यारा डीजाईन है कि देखिए अब हमारे जो तीन सलाई है में एक साइड को उल्टी हमने मुलने यह हमारा सीधा पार्ट है अब हम जो उल्टी की साइड है एक सलाई हम उल्टी बुनेंगे युदर को को requisकी कि लाँ हमेலि कुछले कालने वे में ठाकाई है एक सबस्थेश खती हमेल और्म कहते है थे पार्टी झाय की से बूलो, कंपलिके लाँ हमारे बुर्टीन की साइब है से दूसरा डीजाइन अपना शुरू कर लेंगे देखिए बहुत प्यारा डीजाइन है आप अपनी जैकिक में डाल सकते हैं कार्डिगन में डाल सकते हैं चाहे तो आप अलग पॉर्डर्स का बना सकते हैं पसंद आई तो लाइक और शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल क सब्सक्राइब बनी तेंक यू